Hello everyone, welcome to eLearnam YouTube channel. स्वागत है आपका eLearnam के इस यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि हमने आपके बेनिफिट के लिए एक जॉब सीरीज़ शुरू की है, तो उसी जॉब सीरीज़ में आगे बढ़ते हुए हम बात करते हैं आज एक नए जॉब की। इसमें बेसिकली तीन वैकेंसी आपके पास, किसमें? Biotech consortium India limited new Delhi के अंदर। बहुत लोग इस इंस्टीट्यूट ऑर्गेनाइजेशन को जानते भी होंगे, ये ट्रेनिंग भी कंडक्ट करती है सिक्स मंथ्स की, ठीक है। तो उसी बा, आप बारे में आगे बढ़ते हैं। ये जो तीनों पोस्ट है वो Technology Transfer ऑफिस के अंडर है। तो Technology Transfer क्या मतलब होता है, कई लोग जानते भी होंगे। Technology Transfer का मतलब होता है कि जो साइंटिस्ट या एकेडमिक्स में जो रिसर्च चल रही होती है, रिसर्च इंस्टीट्यूट में जो रिसर्च चल रही होती है, बेसिकली लैब लेवल या ज़्यादा ज़्यादा पायलट स्केल पे चलती है, ठीक है, कोई इंडस्ट्रियल लेवल पे करता नहीं है। तो उसी टेक्नोलॉजी को इंडस्ट्रियल लेवल पर ले जाने का काम करती है Technology Transfer ऑफिस। या तो या तो अगर आप देखें कि या तो इंडस्ट्री अप्रोच करेगी या फिर कोई एकेडमिक अप्रोच करेगा, तो उसी इसी चीज़ को आसान करने के लिए Technology Transfer ऑफिस बनाई जाती है ताकि वो एक मीडियम बने लैब स्केल और इंडस्ट्रियल स्केल पे, और जो टेक्नोलॉजी डेवलप हो रही है लैब स्केल पे उसको आसानी से इंडस्ट्रियल स्केल पे ट्रांसफ़र किया जाए कुछ एग्रीमेंट वगैरह साइन करके, ठीक है। तो उसी में पहली पोजीशन है मैनेजर इनोवेशन पार्टनरशिप, इसमें वन वैकेंसी है। इसके लिए इसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, पीएचडी या MSc in biotechnology and life science, ठीक है। इसमें आपके पास डिजायरेबल क्या होना चाहिए, डिप्लोमा या certificate in IP law. Next बात करते हैं डिजायर्ड एक्सपीरियंस की। डिजायर्ड एक्सपीरियंस मतलब कि ये, ये अगर ऐसा एक्सपीरियंस आपके पास है तो अच्छी बात है, वैसे कोई ज़रूरी नहीं है। तो आपके पास दो से तीन साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए IP intellectual property rights related matters में, ठीक है। वर्क प्रोफाइल, तो मैं वर्क प्रोफाइल थोड़ा डिटेल बताता हूँ। इसमें जो ये पोस्ट होगा मैनेजर, मैनेजर एक्ट करेगा मीडियम लैब और इंडस्ट्री के बीच में, मतलब कि जो लैब में रिसर्च चल रही है उस और जो इंडस्ट्रियल इंडस्ट्री है उन दोनों रिसर्च को मिलाना, मतलब कि लैब में जो रिसर्च हो रही है उसको successfully tech industrial industry level तक ट्रांसफ़र करना, मतलब इंडस्ट्री में जो लोग काम कर रहे हैं और जो लैब में काम कर रहे हैं उन दोनों को मिला के आपको टेक्नोलॉजी को ट्रांसफ़र करना है। साथ ही साथ आप जो साइंटिस्ट होंगे उनको असिस्ट करेंगे ताकि जो आप अगर उनके रिसर्च में एक स्टार्टअप पोटेंशियल है तो उस स्टार्टअप भी बिल्ड करें, ठीक है। मतलब बेसिकली आप ऐसा मीडियम ऐड करेंगे लैब और इंडस्ट्री के बीच में। इसमें सैलरी होगी sixty thousand to seventy thousand, age limit होगी फोर्टी ईयर्स की।
नेक्स्ट बात करते हैं बिजनेस डेवलपमेंट मैनेजर। इसमें भी वन वैकेंसी है। इसकी क्वालिफिकेशन आपको चाहिए पीएचडी या msc इन बायोटेक या लाइफ साइंस, सेम उसी तरह। साथ ही साथ अगर आपके पास डिप्लोमा या सर्टिफिकेट ऑफ Technology Transfer में तो भी एक डिजायरेबल है। इसमें डिजायर्ड एक्सपीरियंस आप मांगा है कि दो से तीन साल का आपके पास वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए टेक्नोलॉजी इवोल्यूशन में, मतलब कि जो रिसर्च हो रही है उस, उसका टेक्नो इकोनॉमिक एनालिसिस करना है। अभी बताऊंगा मैं क्या होता है वर्क प्रोफाइल में। वर्क प्रोफाइल में बताया कि जो रिसर्च चल रही है उसका आपको मार्केट असेसमेंट करना है, ताकि कि जो रिसर्च है उसका कोई मार्केट में यूज़ है कि नहीं, या फिर रिसर्च ऐसे ही चल रही है, इससे सोसाइटी का कुछ बेनिफिट होगा कि नहीं, इसका मार्केट कहाँ कहाँ है। साथ ही साथ आपको इस पूरे रिसर्च का टेक्नो इकोनॉमिक एनालिसिस करना है, मतलब कि कितना इनपुट कॉस्ट हो रहा है, कितना प्रोसेसिंग कॉस्ट लगेगा और कितना लेबर कॉस्ट, पूरा एक कॉस्ट एनालिसिस करनी है और कितना आउटपुट हो रहा है, मतलब क्या प्रॉफिट होगा इस अगर पूरे टेक्नोलॉजी को हम मार्केट में ले जाएं तो। ठीक है, इसमें सैलरी आपको मिलेगी sixty to seventy thousand, age limit होना चाहिए फोर्टी ईयर्स की। ठीक है, नेक्स्ट है जूनियर आईपी मैनेजर। इसमें भी वन वैकेंसी है। इसमें क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए आपके पास, एमटेक या msc इन लाइफ साइंस या बायोटेक्नोलॉजी। डिजायरेबल मांगा है कि आप, आप एक पेटेंट एजेंट हो या फिर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट में आपके पास डिप्लोमा हो। इसमें एक्सपीरियंस, जो डिजायर एक्सपीरियंस मांगा है उन्होंने वन टू टू ईयर्स का मांगा है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट मैटर्स में। ठीक है, वर्क प्रोफाइल, तो इसमें बेसिकली आपको दो काम करने हैं। पहला आपको प्रायर आर्ट सर्च करना है, लिटरेचर सर्च करना है, मतलब कोई अगर साइंटिस्ट आपके पास कोई अपना रिसर्च भेजता है कि इस, इसका पेटेंट फाइल करिए, तो सबसे पहले आप उसका लिटरेचर रिव्यू करेंगे, मतलब सर्च की ये पेटेंट ऑलरेडी फाइल है कि नहीं, या फिर इस, इससे रिलेटेड कोई रिसर्च पेपर पब्लिश है कि नहीं। अगर पब्लिश होगा तो आप साइंटिस्ट को मना कर देंगे कि नहीं ये पेटेंट ऑलरेडी फाइल हो चुका है। अगर बाई चांस अगर वो पूरा पेटेंट न्यू हो, नोवल होता है, मतलब नया काम है, तब साइंटिस्ट के हेल्प करेंगे उस पेटेंट को ड्राफ्ट करके फाइल करने में। ठीक है, इसमें सैलरी है six thirty twenty five to thirty five thousand, इसकी एज लिमिट है थर्टी फाइव ईयर्स। ठीक है, ये तीनों पोजीशन कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे होंगे, इनिशियली वन ईयर के लिए, और आपके परफॉर्मेंस के हिसाब से डिसाइड होगा कि इस पोजीशंस को आगे बढ़ाना है कि नहीं। ठीक है, तो मैं एक ज-, जल्दी से एक समरी दे देता हूँ। सबसे पहली पोजीशन है मैनेजर की। इसमें काम होगा आपको एक मीडियम एक्ट करना है लैब और इंडस्ट्री के बीच में। इसमें सैलरी होगी सिक्सटी टू सेवेंटी थाउजेंड की। नेक्स्ट है बिजनेस डेवलपमेंट मैनेजर। इस, इसमें भी पीएचडी और msc चाहिए। इसमें आपको जो रिसर्च चल रही है उसका मार्केट असेसमेंट और टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी एवेल्यूशन करना है।
लास्ट है जूनियर आईपी मैनेजर, इसमें चाहिए एम टेक msc, इसमें आपको पेटेंट फाइलिंग और पेटेंट सर्च करना है, ठीक है। और अप्लाई करने का सबसे सिंपल तरीका है, आपको अपनी सीवी जो पोस्ट के लिए अप्लाई करने हैं उस कर रहे हैं उसको सब्जेक्ट में मेंशन करिएगा और अपनी सीवी इस मेल पे भेज दीजिएगा, ठीक है। ये पीडीएफ हम अपने टेलीग्राम चैनल प्रोवाइड कर देंगे। तो आपकी अगर कोई भी क्वेरीज हो तो आप इस कमेंट सेक्शन में ज़रूर पोस्ट करिएगा, हम पूरी कोशिश करेंगे उसको जल्द से जल्द सॉल्व करने की। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन आइकन दबा दीजिए। Thank you and bye bye.